नमस्कार दोस्तों, ज्योतिष, हस्तरेखा एवं वास्तु विशेषज्ञ आचार्य पंडित गिरीश बारोलिया के चैनल में आपका स्वागत है। कृपया हमें अपना स्नेह व सहयोग प्रदान करें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को प्रेस करें। साथ ही अपने आत्मीयजनों के साथ इसे अधिक से अधिक शेयर करें। आपका जीवन मंगलमय हो। लाइक करें, शेयर करें। आचार्य पंडित गिरीश बारोलिया, ज्योतिष, हस्तरेखा एवं वास्तु चैनल।
राधे राधे, जय श्री कृष्णा, नमस्कार। मैं आचार्य पंडित गिरीश बारोलिया। मित्रों, हमारी हिंदू संस्कृति में हमारे ऋषि मुनियों ने अनेक ऐसे पर्व और त्यौहार बनाए हैं। वो किस लिए बनाए हैं, कभी आप चिंतन करना। मनुष्य जो है वो गलतियों का पुतला है। किसी न किसी प्रकार की कोई न कोई गलतियां करते रहता है। जीवन में उसके कई प्रकार की कठिनाइयाँ आती रहती हैं, नाना प्रकार की परेशानियाँ आती रहती हैं। उन परेशानियों से कैसे उसको मुक्ति मिले, उसके लिए कई प्रकार के त्यौहार बनाए गए हैं और उन त्योहारों की उस समय की अपनी एक विशेषता होती है। व्यक्ति को कुछ ऊपर उठना है। व्यक्ति जब पैदा होता है तो वह संस्कारित नहीं होता है, वह सिर्फ पेट और प्रजनन के बारे में ही सोचता है। लेकिन संस्कारों के माध्यम से व्यक्ति द्विजत्व की ओर बढ़ता है। तो जब हम जब हमें कोई विशिष्ट शक्तियों की आवश्यकता होती है, जब हम कोई विशेष किसी शक्ति को प्रसन्न करना चाहते हैं, तो फिर उनके लिए अलग-अलग समय हमारे ऋषि मुनियों ने निर्धारित किया है। जिस प्रकार से जब प्रातःकाल होता है और उसके पास जब सूर्य अस्त होता है, तो उस समय का जो समय होता है वो बहुत ही अच्छा होता है, जिसे हम गोधूली बेला बोलते हैं। सूर्य अस्त होने वाला होता है, यानी प्रकाश जाने वाला होता है और अंधकार आने वाला होता है। इसी प्रकार जब सूर्योदय होता है तब प्रकाश आने वाला होता है और अंधकार दूर हो जाता है। इसी प्रकार से जैसे दो नदियों का संगम जहाँ होता है, दो नदियों का मिलन होता है, दो अलग-अलग विचारधारा की अलग अलग स्वभाव की जो जहाँ दो नदियाँ मिलती हैं उसे हम संगम कहते हैं। इसी प्रकार से हमारे हिंदू संस्कृति में चार नवरात्रियाँ बताई गई हैं, जो दो गुप्त नवरात्रि हैं और एक चैत्र की नवरात्रि और एक, एक अश्विन माह की नवरात्रि। ये दो नवरात्रि ज़्यादा प्रचलित हैं। जो दो गुप्त नवरात्रि रहती हैं उसमें लोग तांत्रिक क्रियाएं ज़्यादा करते हैं, तांत्रिक साधनाएं ज़्यादा करते हैं। महाशिवरात्रि हो गया या कोई ग्रहण काल हो गया, उस समय लोग तांत्रिक क्रियाएं ज़्यादा करते हैं। उस समय उनके लिए वो समय बहुत विशेषकर होता है और उस समय उनके लिए विशेष सफलता मिलती है। इसी प्रकार से नौ दुर्गा का जो समय होता है, नवरात्रि का जो समय होता है, तो चैत्र की जो नवरात्रि होती है उस समय गर्मी आने वाली होती है और ठंड जाने वाली होती है। इसी प्रकार अश्विन नवरात्रि में गर्मी विदा होती है और ठंड का आगमन होता है, यानी दो ऋतुओं दो ऋतुओं का मिलन होता है। तो इस समय पृथ्वी जो है वो रजस्वला होती है। तो इन नौ दिनों का, चाहे वो चैत्र की नवरात्रि हो या अश्विन नवरात्रि, इन दो नौ दो नौ दिनों का बहुत ही विशेष महत्व होता है। इन दो नौ दिनों में माँ दुर्गा के अलग अलग स्वरूप होते हैं, जिसमें हम बहुत कुछ प्राप्त कर सकते हैं। पहला दिन माँ दुर्गा का जो है वो शैलपुत्री का होता है, दूसरा दिन ब्रह्मचारिणी का, तीसरा चंद्रघंटा का, कुष्मांडा, पांचवा स्कंद माता, छठवां माँ कात्यायनी, सातवां माँ कालरात्रि, आठवां माँ महागौरी व नौवां माँ सिद्धिदात्री। तो इनके ये नौ दिन में नौ अलग अलग स्वरूप होते हैं। इन स्वरूपों का अलग अलग पूजन करने से व्यक्ति को अलग अलग कामनाओं की पूर्ति होती है। तो इस वर्ष की जो नवरात्रि है वो 29 सितंबर से प्रारंभ होगी और 7 अक्टूबर को समाप्त होगी और 8 अक्टूबर को दशहरा मनाया जाएगा। तो इन नौ दिनों में आप दुर्गा सप्तशती का पाठ कर सकते हैं, गायत्री का एक लघु अनुष्ठान कर सकते हैं जिसमें नित्य आपको 27 माला का जाप करना पड़ता है। तो इनका आप जाप कर सकते हैं। हमारे एक चैत्र नवरात्रि का वीडियो पड़ा हुआ है, उसमें हमने गायत्री अनुष्ठान की पूर्ण रूप से विधि दी है। आप उसको देख करके सुन करके आप गायत्री का जाप कर सकते हैं। और भी हमने गायत्री के संबंधित बहुत सारे वीडियो डाले हैं, जिसमें चौबीस हज़ार का एक लघु अनुष्ठान का भी वीडियो है, सवा लाख का है, पुरुष चरण का है। उनको आप सुन करके आप इन नौ दिनों में आप एक लघु अनुष्ठान चौबीस हज़ार का कर सकते हैं।
इन नौ दिनों में जो माँ का अलग-अलग स्वरूप होगा उनके हम अलग-अलग वीडियो डालेंगे, जिसमें माँ के स्वरूपों का किस दिन कौन से स्वरूप से हम किस चीज़ की कामना कर सकते हैं और क्या चीज़ हम प्राप्त कर सकते हैं, उसके बारे में हम बहुत छोटे-छोटे से उपाय बताएंगे, जिसमें आपका एक रुपया भी खर्च नहीं होगा और आपकी बहुत बड़ी समस्याओं का समाधान हो जाएगा। तो मित्रों, यह जो नवरात्रि का पर्व आ रहा है ये बहुत ही कुछ लेकर के आ रहा है। भगवान हमें देने के लिए हमेशा तत्पर खड़ा रहता है। जिस प्रकार से कि ऋतुएं आती हैं, शरद ऋतु आती उस समय गर्म कपड़े पहनने का एक अलग आनंद होता है। जब गर्मी आती है तो हल्के कपड़े पहनना पड़ता है, एसी में बैठना पड़ता है। बारिश का एक अपना एक अलग ही महत्व होता है। इसी प्रकार से जब ऋतु परिवर्तन होता है तो हमारे ऋषि मुनियों ने ऐसी व्यवस्थाएं की हैं कि आदमी को यदि कुछ चाहिए तो वो यदि इन दिनों में कुछ प्राप्त करना चाहता है तो बहुत कुछ प्राप्त कर सकता है। तो ये चैत्र की नवरात्रि और अश्विन की जो नवरात्रि आती है, इसमें आप चाहें तो बहुत कुछ सिद्धियां प्राप्त कर सकते हैं। आप चाहें तो गायत्री का लघु अनुष्ठान करके बहुत कुछ सिद्धियां प्राप्त कर सकते हैं। तो आपकी जीवन की अनेक कठिनाइयाँ दूर हो सकती हैं। इन नौ दिनों में जहाँ तक हो सके आपको ब्रह्मचर्य व्रत का पालन करना चाहिए। किसी भी प्रकार का कोई भी व्यसन आपको नहीं करना चाहिए। पृथ्वी पर आपको शयन करना चाहिए। और <clears throat> यदि नौ दिन आप उपवास रखना चाहते हैं और गायत्री की साधना करना चाहते हैं, या आप दुर्गा सप्तशती का पाठ करना चाहते हैं, या आप अन्य किसी देवी देवता का आप अनुष्ठान करना चाहते हैं, तो आप चाहें तो नींबू पानी में रह सकते हैं। यदि वैसा संभव नहीं है तो फिर आप किसी एक आप ले लें कि हमको सिर्फ सेव खाना है या आपको सिर्फ केले खाना है, कोई भी एक फ्रूट्स को लेकर के आप रह सकते हैं, या किसी अनाज को, केवल एक ही अनाज को लेकर के, जैसे आपने सोच लिया कि सिर्फ हमको रोटी खाना है, यदि आपका उतना सामर्थ्य नहीं है, आपका शरीर साथ नहीं देता है, तो आप रोटी खा कर के भी रह सकते हैं। लेकिन इतना खाना नहीं खाना है कि जिससे कि आपको अलाली आए और पूजन करते समय आपको उबासी आए और आपको उस समय अच्छा ना लगे। इसलिए हल्का भोजन लेना चाहिए और जहाँ तक हो सके झूठ नहीं बोलना चाहिए, छल कपट नहीं करना चाहिए और जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके मौन रहने की आप कोशिश करें तो निश्चित रूप से यह नवरात्रि आपके लिए बहुत कुछ लेकर के आएगी। तो आशा है मित्रों, आप ये जो नवरात्रि आने वाली है 29 सितंबर से 7 अक्टूबर तक, इस समय का आप सदुपयोग करेंगे और जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सकेगा आप अपने आप को बदलने का प्रयास करेंगे तो निश्चित रूप से यह नवरात्रि का पर्व आपके लिए बहुत कुछ खुशियां दे करके जाएगा। प्रकृति आपको देने के लिए तत्पर है, प्रकृति हमेशा आपको देने के लिए खड़ी हुई है। सूर्य उदय होता है वो सबके घर में जाता है, वो नहीं देखता है कि यह किसका घर है। लेकिन आपने यदि दरवाजे खिड़कियां बंद कर दी तो फिर सूर्य का प्रकाश आएगा कैसे? इसलिए अपने मन की खिड़कियों को खोलें और इस नौ दिन में आप कुछ विशिष्ट साधना उपासना करें तो निश्चित रूप से आपका इस पृथ्वी पर आना धन्य होगा। आप निश्चित रूप से बहुत कुछ पाने के अधिकारी बनेंगे। इन्हीं कामनाओं के साथ मित्रों हम अपनी बात को यहीं समाप्त करते हैं। नवरात्रि का हमने आपको समय बता दिया है कि नवरात्रि का समय कब से कब तक है और आगे आने वाले वीडियो में हम एक एक करके जो माँ के नौ स्वरूप हैं उनके बारे में बताएंगे कि उनके स्वरूप का मतलब क्या होता है और उस दिन आपको कौन सा उपाय किस कामना के लिए करना चाहिए, संतान प्राप्ति के लिए या शत्रु बाधा के लिए, नौकरी के लिए, विद्या के लिए, अलग-अलग दिनों में अलग-अलग प्रकार का जो है वो हम आपको उपाय बताएंगे, तो उसका आप इंतज़ार करें। इन्हीं कामनाओं के साथ में कि आपका दिन मंगलमय हो, आप लोग खुश रहें, मस्त रहें। माँ गायत्री की असीम कृपा इसी प्रकार आप लोगों के जीवन पर हमेशा बनी रहे, यही हम सदैव माँ गायत्री से प्रार्थना करते हैं। मित्रों, यदि आप लोगों ने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और इसी प्रकार अपना स्नेह व प्यार हमें देते रहें। हमें आज्ञा दें। नमस्कार, ओम शांति।